हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ पांच दालों से बनी हुई दाल पालक की recipe. ये दाल बहुत ही हेल्दी है और बहुत टेस्टी भी बनती है। ये दाल हर किसी को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सारी दालों को एक बोल में ले लेते हैं। सबसे पहले दो टेबलस्पून TOOR DAL ले लेंगे, दो टेबलस्पून MOONG DAL, दो टेबलस्पून CHANA DAL, दो टेबलस्पून MASOOR DAL, दो टेबलस्पून छिलके वाली उड़द दाल ले लेंगे। आप इस जगह सिंपली उड़द दाल भी ले सकते हैं। अब इन दालों को पानी डालकर तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लेंगे, जब तक कि जो पानी है वो पूरा क्लियर ना हो जाए तब तक वॉश करिएगा, जब तक जो पानी है वो क्लियर ना हो जाए, इससे डस्ट वगैरह ना निकल जाए। अच्छे से वॉश करने के बाद अब इसे दो घंटे के लिए पानी में सोक करके रख देंगे, ताकि जो दालें हैं ना वो अच्छे से फूल जाएं। जब तक दाल सोक हो रही है तब तक आप सब्ज़ी वगैरह कट करके तड़के की तैयारी कर सकते हैं। दो घंटे बाद दाल अच्छे से फूल गई है। ये देखिए दाल आराम से टूट जा रही है। अब इसका सारा पानी छान लेना है। अब इस दाल को कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें स्वाद अनुसार या एक चम्मच नमक डाल देंगे और इसके साथ ही में आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इसमें पानी डाल देंगे। ध्यान रखिएगा पानी सिर्फ एक इंच ही ऊपर तक रहे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा। अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसे हाई फ्लेम पर एक सीटी और मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक पका लेंगे। पूरा प्रेशर निकलने के बाद ढक्कन हटा देंगे। दाल अच्छे से पक गई है। मूंग दाल बहुत जल्दी पक जाता है, जिसकी वजह से ये जो मिक्स दाल है ये काफ़ी गाढ़ी बनती है। अब फटाफट से इस दाल के लिए एक तड़का बना लेते हैं। कढ़ाई में दो से तीन टेबलस्पून घी ले लेंगे। आप इसकी जगह ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जब घी गर्म हो जाएगा तब इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। ये देखिए जीरा चटकने लगा है। दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन, एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। आप चाहें तो अदरक लहसुन को घिस कर ले सकते हैं। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब इन्हें एक दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि लहसुन और अदरक का कच्चापन ख़त्म हो जाए। ध्यान रखिएगा लहसुन को ब्राउन नहीं करिएगा। इसी समय ही इसमें चुटकी भर हींग डाल देंगे। हींग ज़रूर ऐड करिएगा, दाल में प्रोटीन होता है, हींग दाल को बचाने में मदद करता है। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। अब इस प्याज को बीच में चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक ये जो प्याज है वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं।
ये देखिए, प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। आप चाहें तो इसे हल्का ब्राउन भी कर सकते हैं। प्याज को जितना ज़्यादा अच्छे से गलाएँगे, दाल उतनी अच्छी लगेगी खाने में। अब इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये बहुत तीखी नहीं होती है। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप इसकी जगह रेगुलर लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सारे मसालों को फटाफट से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा और ध्यान रखिएगा जो मसाले हैं वो जले ना। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें दो बारीक कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे और इसके साथ ही मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। ध्यान रखिएगा हमने दाल में भी नमक ऐड किया था। टमाटर में नमक ऐड करने से जो टमाटर हैं वो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। टमाटर ऐड करने के बाद भी अगर आपको लगे जो मिक्सचर थोड़ा ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। टमाटर जल्दी पक जाए इसके लिए अब हम इसे ढककर पकाएँगे। बीच बीच में एक दो बार चला लीजिएगा। इसी के साथ टमाटर अच्छे से पक गया, अब ढक्कन हटा देंगे। आप देख सकते हैं दाल अच्छे से गल गई है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ पालक ऐड करेंगे। सो मैंने यहाँ पे लगभग डेढ़ कप के करीब बारीक कटा हुआ पालक लिया है। आप पालक की मात्रा को अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। अब पालक को प्याज टमाटर के मिक्सचर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें आपको पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि पकते समय पालक खुद पानी छोड़ेगा। थोड़ी देर पालक को पका लेंगे जिससे जो पालक है ना वो सॉफ्ट हो जाएँगे। अब इसे हम ढक कर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। इसे पकाते हुए मुझे लगभग तीन मिनट हो गए हैं, अब ढक्कन हटा देंगे। पालक भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें हम पकी हुई दाल ऐड करेंगे और दाल को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसे हम बिना ढके चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। बीच बीच में एक दो बार चलाते रहिएगा। पकने के बाद आप चाहें तो लास्ट में इसमें तड़का दे सकते हैं। स्पाइसी पसंद है तो लास्ट में इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ दाल अच्छे से पक गया है। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है दाल, आप बनाकर देखिए, हर किसी को बहुत पसंद आएगी और यह टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।